नमस्ते फ्रेंड्स, टमी किचन में आपका स्वागत है। मैं हूँ मानिनी। आज हम बनाने जा रहे हैं मटर मसाला। तो इसके लिए हमें चाहिए, सबसे पहले हम कढ़ाई लेंगे, कढ़ाई में तेल डालेंगे। तेल गर्म होने के बाद उसमें हम जीरा डालेंगे। जीरा भून जाने के बाद हम उसमें ऐड करेंगे ग्रीन चिली। देन हम इसमें ऐड करेंगे ऑनियन। इसको थोड़ा सा फ्राई कर लें। देन हम इसमें ऐड करेंगे जिंजर गार्लिक पेस्ट। ये सारे को मिक्स कर लें और अच्छे से फ्राई कर लें। अब आप देख सकते हो ये अच्छे से फ्राई हो गया है। देन हम इसमें ऐड करेंगे टमाटो। टमाटो को भी मसाले के साथ मिक्स करके उसे भी थोड़ा सा फ्राई कर लें। देन हम उसमें ऐड करेंगे नमक, रेड चिली पाउडर, हल्दी एंड शुगर। ये सारे को मिक्स कर लें और अच्छे से फ्राई कर लें। अब हम इसमें ऐड करेंगे ग्रीन मटर और हम इसमें ऐड करेंगे गरम मसाला। ये सारे को मिक्स कर लें और अच्छे से फ्राई कर लें। और कवर करके कुछ देर के लिए पकाएँगे। और बीच-बीच में आप स्पून चलाते रहें और कवर भी करते रहें। ये तब तक करें जब तक आपका मटर जो है वो मसाले के साथ अच्छे तरीके से मिक्स ना हो जाए, तब तक ये करते रहें और इसे अच्छे से पकाएँ। ध्यान रहे इसे लो फ्लेम में ही पकाएँ, फ्लेम को हाई ना करें। और एंड में अगर आप चाहो तो थोड़ा सा इसमें आमचूर भी डाल सकते हो।
अब आप देख सकते हो मटर और मसाला जो है अच्छे से मिक्स हो गया है, फ्राई भी अच्छे से हो गया है और ये मटर मसाला जो है ये खाने के लिए तैयार है। अब मैं इसे एक बाउल में निकालूँगी और इसके ऊपर धनिया पत्ता, प्याज और टमाटो ये चॉप करके इसके ऊपर मैं डालूँगी। ये मैं सिर्फ डेकोरेट के लिए नहीं डाल रही हूँ। अगर आप ये तीन चीज़ों को चॉप करके कच्चा डालते हो तो ये खाने में और भी टेस्टी लगता है। तो एक बार ज़रूर इसे ट्राई करें और कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक नमस्ते।